ये आपका अपोस्ट्रफी टू Helen. अपोस्ट्रफी का मतलब किसी का किसी को संबोधित करके उसके बारे में कुछ कहना। जब फॉस्टस अपने साथियों के कहने पर Helen को बुलाता है फर्स्ट टाइम, और उसके बाद जब उसकी उम्मीद खत्म हो जाती है कि वो कभी बच नहीं सकता शैतान के चंगुल से, सेकंड टाइम Helen को जब बुलाता है तब फॉस्टस उस Helen को संबोधित करता है। हम उसके बारे में पढ़ रहे हैं नोट्स। ये जो अपोस्ट्रफी टू Helen है, अगर Faustus as a Renaissance man पूछा जाए या Dr. Faustus as a play of the Renaissance पूछा जाए, तो आप जनरल पॉइंट्स को लिख कर, वो जो मार्लोवियन ट्रेजेडी है वो सब लिख कर आप मेंटल कॉन्फ्लिक्ट को छोड़ दीजिए, मार्लोवियन ट्रेजेडी वाले सारे पॉइंट्स, इंट्रोडक्शन वाला बॉक्स लिखने के बाद ये अपोस्ट्रफी टू Helen को भी ऐड कीजिए, क्योंकि ये रेनेसांस को रिप्रेजेंट करता है। रेनेसांस शब्द देखते ही वो, जो फॉस्टस के कैरेक्टर के पॉइंट्स हैं विदाउट मेंटल कॉन्फ्लिक्ट, बॉक्सेस हैं, ये है, ये आपको ऐड करना है। फॉस्टस रिप्रेजेंट्स, फॉस्टस दर्शाता है द क्विंटेसेंशियल, मूल रेनेसांस मैन, रेनेसांस काल का पुरुष है ये। It is his thirst for knowledge, ज्ञान की जो प्यास है इसके अंदर, वो ही उसे उकसाती है कि वो शैतान के साथ सौदा कर ले। That drives him to sign a pact with the devil. वो शैतान के साथ सौदा तय करने को रेडी हो जाता है। He calls up a vision of Helen. Helen को बुलवाता है, विजन एक्चुअली रूह है वो। The famed beauty of Greece, Helen Greece की अत्यंत सुंदर राजकुमारी थी।
और इसकी कहानी है एक, और उसके ऊपर महाकाव्य लिखा है होमर ने। तो फॉस्टस Helen के रूह को बुलवाता है। Helen फेमस ब्यूटी है ग्रीस की, and wishes to possess her, और वो उससे सेक्सुअल संबंध रखना चाहता है। अब हम पहले समझें कि Helen थी कौन। Helen ग्रीस की राजकुमारी थी, बहुत सुंदर। जैसे हमारे यहाँ स्वयंवर की प्रथा हुआ करती थी, ग्रीस में भी रहा है। तो Helen के फादर ने Helen के लिए स्वयंवर का आयोजन किया, तो सारे नामचीन जितने योद्धा थे, राजा थे, राजकुमार थे, सब आ गए स्वयंवर में और सब अपना बेस्ट तैयारी करके आए थे। परंतु स्वयंवर में Helen ने मेनेलॉस नाम के एक बहुत कमजोर राजकुमार को चुना अपना पति। सब लोग हक्के बक्के रह गए कि इतने ताकतवरों को छोड़कर इसने इतने कमजोर राजकुमार को आखिर क्यों चुना, किसी को समझ में नहीं आया। जब स्वयंवर खत्म हुआ, शाम पड़ी, तो ठुकराए हुए रिजेक्टेड सारे राजकुमार, राजा, योद्धा एक जगह मिले और वे विचारना चाहते थे कि आखिर ऐसा क्या हुआ, मेनेलॉस को इसने क्यों चुना। तो उस विचार विमर्श का जो निष्कर्ष या कंक्लूजन इन लोगों ने निकाला वो ये था कि Helen क्योंकि इतनी खूबसूरत है तो ये चाल चलन की खराब होगी, चाल चलन की जरूर खराब होगी, और इसीलिए उसने हम में से किसी ताकतवर राजा राजकुमार को नहीं चुना, क्योंकि हम तो उसकी हरकतों को बर्दाश्त नहीं करेंगे। और उसने कमजोर राजकुमार को चुना जो कि आवाज ही नहीं उठाएगा, तो ये अपने गुलछर्रे उड़ाती रहेगी और अपने काम करती रहेगी। इसीलिए Helen ने मेनेलॉस जैसे कमजोर राजकुमार को चुना है। इन लोगों ने क्या किया, मेनेलॉस को बुलवाया और उसे समझाया कि देख भाई, तेरे को चुन तो लिया, पर हमें पता है कि तेरे को क्यों चुना है, और निश्चित रूप से तेरी शादी हो जाए फिर ये बेवफा सिद्ध होगी। जब ये बेवफा सिद्ध हो तो तू हम सबको याद करना, हम सब आएँगे हम सब आएँगे तेरी मदद करने, हम तेरा पक्ष लेंगे, तू हमें याद करना। Helen की शादी मेनेलॉस से हो जाती है और शादी के कुछ समय बाद ट्रॉय शहर का राजकुमार प्रिंस पेरिस, इसके साथ इसका लव अफेयर हो जाता है और पेरिस के साथ Helen भाग जाती है। यूनान वासियों के लिए, ग्रीक्स के लिए नाक कटने वाली बात हो गई, शान गिरने वाली बात हो गई, ये कहना कि हमारी महारानी भाग गई। तो उन्होंने कहना शुरू किया कि प्रिंस पेरिस आया और इसे भगा कर ले गया, जैसे Helen की उसमें मर्जी ना हो। तो मेनेलॉस ने तब इन सारे ठुकराए हुए राजा राजकुमारों को बुलावा भेजा और वो लोग सब आए। और ये ही है फेमस बैटल ऑफ ट्रॉय, जो 10 सालों तक चला ग्रीक्स और ट्रोजन्स के बीच, ट्रॉय शहर के लोगों के बीच। और उसमें ये महान योद्धा सारे गए, यूलिसिस जिसको ओडिसियस के नाम से जाना जाता है। और इसी के ऊपर होमर ने इलियड नाम का महाकाव्य लिखा बैटल ऑफ ट्रॉय के बारे में, इलियड। और होमर ने ओडिसी नाम का जो महाकाव्य लिखा उसमें यूलिसिस या ओडिसियस, यूलिसिस या ओडिसियस, ये जो है इसकी कहानी है ओडिसी। और इटली में वर्जिल नाम के राइटर ने ईनीड नाम का महाकाव्य लिखा जिसमें हीरो ईनियस है, उसने भी इस बैटल ऑफ ट्रॉय में पार्ट लिया था। तो ये महाकाव्य इसी बैटल ऑफ ट्रॉय के ऊपर लिखे गए हैं और इसी Helen को फॉस्टस ने बुलावा भेजा है। द अपोस्ट्रफी टू Helen, ये Helen को संबोधित करके उसकी सुंदरता की जो तारीफ की गई है, apostrophe, hey so and so, तुम ऐसी हो।
Beginning with the line, वो अपोस्ट्रोफी का फर्स्ट लाइन है, was this the face, Helen का चेहरा देखकर फॉस्टस पूछता है क्या ये वही चेहरा है, that launched a thousand ships, इस चेहरे के पीछे हजार जहाज युद्ध के लिए निकल पड़े। ग्रीक्स निकल पड़े थे ना, सारे महान महान योद्धा एकजुट होकर और ट्रॉय नगर के लिए एक हजार जहाज लेकर जाते हैं। एक हजार जहाज उस जमाने में बहुत बड़ी गिनती होती थी, आज कोई खास चीज नहीं है। एंड इट इज प्रोबेबली, शायद ये स्पीच इस प्ले का मोस्ट फेमस स्पीच है। And it is probably the best known line in the play. इस प्ले का सबसे जाना माना लाइन है ये, was this the face that launched a thousand ships, Helen के लिए फॉस्टस कहता है। The story of Helen's abduction, अगुआ कर लिया जाना, by Prince Paris, Prince Paris के द्वारा Helen को उठाकर ले जाना, and the ensuing war, ensuing बाद में जो घटित हुआ युद्ध, between the Greeks and the Trojans, Greeks और ट्रोजन्स के बीच, कल्मिनेटिंग, जिसकी चोटी क्या थी, कल्मिनेटिंग चोटी, peak, in the siege of Troy. Greeks ने ट्रॉय को हथिया लिया, प्राप्त कर लिया, उस पर कब्जा कर लिया, सीज कब्जा करना, is told by Homer in the Iliad. Iliad नाम के महाकाव्य में इस घटना का वर्णन है। The aftermath of the war, aftermath परिणाम, इस युद्ध का परिणाम, for two of the individuals, कम से कम दो योद्धाओं के लिए, एक तो ओडिसियस जिसके ऊपर होमर ने ओडिसी लिखी, और ईनियस जिसके ऊपर वर्जिल ने ईनीड नाम का महाकाव्य लिखा। Involved is told in Homer's the Odyssey and Virgil's the Aeneid. Helen's celebrated beauty, Helen की ब्यूटी जिसकी खूब तारीफ की गई है, was thus the cause of suffering, death and exile.
Helen जो इतनी सुंदरी थी वो कारण बन गई इतने सारे लोगों की सफरिंग, मृत्यु, निष्कासित होना, देश से बाहर जाना पड़ना इत्यादि। But Faustus is prepared to suffer all this. Faustus Helen से कहता है कि मैं ये सब कुछ झेलने को तैयार हूं, तो मेरे पास आ जा। ही प्रोपोजेस, Helen से कहता है ट्रॉय नगर को जला दिया गया था ना, ग्रीक्स ने तुम्हारे ट्रॉय को जलाया था ना, मैं अपने वर्टनबर्ग शहर को जला दूंगा, बस तुम मेरे पास आ जाओ, मैं तुम्हारे पति मीनलॉस से लड़ लूंगा। He proposes to sacrifice Wittenberg, जिस शहर को फॉस्टस खुद बिलोंग करता था, W E R W I T T दोनों करेक्ट है। इंस्टेड ऑफ ट्रॉय, ट्रॉय की जगह मैं अपना शहर वर्टनबर्ग या विटेनबर्ग जला दूंगा। Instead of Troy to fight, फिर comma, to fight Menelaus Helen's husband, तुम्हारे पति से लड़ने को तैयार हूं, and defeat even the Greek hero Achilles. और एकिलीस बहुत महान यूनानी योद्धा था, मैं उससे भी लड़ लूंगा, बस तुम मेरे पास आ जाओ। Faustus praises Helen in exalted terms, खूब लंबे चौड़े बड़े बड़े विशेषण देकर उसकी सुंदरता की तारीफ करता है। पौराणिक कहानियों में जितनी सुंदरियां हैं उन सबसे इसको कंपेयर करके वो कहीं नहीं लगती तुम्हारे सामने, ऐसा कहता है। इन एग्जॉल्टेड टर्म्स, बढ़ाए चढ़ाए गए शब्दों में। She is fairer, brighter and lovelier, वो ज़्यादा सुंदर है, ज़्यादा ब्राइट है, ज़्यादा खूबसूरत है than the most beautiful women of mythology, पौराणिक कहानियों की सुंदरियों से ज़्यादा सुंदर है। And he hopes to become immortal, और वो होप करता है कि वो अमर हो जाएगा after receiving a kiss from her. Helen से कहता है तुम मुझे किस कर लो जितने में मैं अमर हो जाऊंगा, यही काफी है मुझे अमर हो जाने के लिए। अमर क्यों हो जाना चाहता है? ताकि शैतान उसकी आत्मा को पकड़कर कहीं ले ना जा सके।